करते हैं। Printer, Printer क्या है? अगर हम लोग Printer की बात करें तो Printer भी एक आउटपुट डिवाइस है और इसका मेन काम, ठीक है, Printer का मेन काम प्रिंट आउट के लिए किया जाता है। और जो हमें प्रिंट आउट किस पे मिलता है? कागज पे मिलता है, ठीक है। तो ये प्रिंट करता है, ठीक। तो मुद्रण यंत्र प्रिंटिंग डिवाइस द्वारा कंप्यूटर या रिजल्टेंट को विद्युत यानी इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिक तरंगों वेव्स के रूप में प्राप्त करता है। उन्हें कूट यानी कोड सिग्नल्स के अनुसार अक्षरों में परिवर्तित या हम चेंज करके कागज पर छाप प्रिंट करते हैं। यह छापने की क्रिया या मुद्रण यंत्र प्रिंटिंग डिवाइस के प्रकार एवं उन-, उसमें उपयोग की जाने वाली तकनीक के अनुसार अकॉर्डिंगली किया जाता है कि भाई उसमें जो भी टेक्निक होता है। इस आधार पर अगर हम बात करें तो Printer दो प्रकार के होते हैं, एक होता है इंपैक्ट Printer और दूसरा होता है नॉन इंपैक्ट Printer. इंपैक्ट मतलब जिसमें हम प्रेस करें उसे इंपैक्ट बोलते हैं, नॉन इंपैक्ट मतलब जिसमें इंप्रेस करने की जरूरत ना हो। तो ठीक है, तो जैसे कि हमने इंपैक्ट की बात किया तो इंपैक्ट Printer में किसी अक्षर या कैरेक्टर को कागज में छापने के लिए स्याही युक्त फीते लेस पर हथौड़े यानी प्रिंट हैमिंग की जाती है। जब हैमिंग करते हैं, प्रहार करते हैं, जिससे कागज पर वांछित या डिजायर्ड, आ, जो चाहते हैं वो हमें प्रिंट मिलता है। तो अगर हम बात करें तो Printer की बात करें तो इसकी तीन श्रेणियां हैं, एक आपका डॉट मैट्रिक्स Printer, दूसरा डेजी व्हील Printer और तीसरा ड्रम Printer. ठीक है, तो हम ये आपका Printer के बारे में हमने देखा। डॉट मैट्रिक्स Printer, हम समझते हैं कि डॉट मैट्रिक्स Printer है क्या। वैसे बात करें डॉट मैट्रिक्स Printer पहले काफी इस्तेमाल किया जाता था और आज भी अगर आप डॉट मैट्रिक्स Printer देखेंगे तो जनरली आप ऑफिसेज में ही पाएंगे और ज़्यादातर गवर्नमेंट ऑफिस में ही पाएंगे। उसका सबसे बड़ा, बड़ा कारण ये था कि डॉट मैट्रिक्स Printer की मदद से जब हम प्रिंट आउट लेते हैं तो हमें एक कार्बन कॉपी भी मिलता है। ठीक है, तो देखते हैं कि डॉट मैट्रिक्स Printer क्या है, किस तरह काम करता है। तो डॉट मैट्रिक्स Printer इसमें क्या होते हैं अगर देखें तो डॉट मैट्रिक्स Printer में आपके प्रिंट हेड होते हैं। क्या होते हैं? प्रिंट हेड। और ये सामान्यतः 9 से 24 पिन्स होती हैं। इस हेड में 9 टू 24 पिन्स होती हैं। इन पिनों के रिबन तथा कागज पर स्पर्श, मतलब अभी आपको डायग्राम दिखाऊंगा तो पिन पे जो है, आ, रिबन लगा रहता था और पिन ऐसे रिबन पे करता। जैसे हम लोग कभी का-, कार्बन कॉपी अपने काम किया होगा तो जैसे कार्बन कॉपी के ऊपर हम पेज लगा के कुछ लिखते हैं तो दूसरे पे छप जाता है। सेम उसी प्रकार डॉट छपते हैं। जितने अधिक पिन एक Printer के प्रिंट हेड में होते हैं वह उतना ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि हेड मतलब एक तरह से रेजोल्यूशन की बात हो गई, जितने पिन होंगे उतना ही क्वालिटी अच्छा रहेगा।
इन प्रिंटरों में हम रिबन को परिवर्तित कर किसी भी रंग की रंगीन छपाई कर सकते हैं। वो जो रिबन होता है एक्चुअल में उसमें कलर लगे होते हैं, तो जिस कलर का रिबन होगा उस कलर की प्रिंटिंग होगी, ठीक है। इस मुद्रण या Printer की विशेषता, स्पेशलिटी यह है कि यह अक्षरों के बीच अंतर, डिफरेंस को कम करता है, ठीक है, उनके बीच डिफरेंस को ये कम करता है। आगे बात करते हैं, इसकी छपाई गति सामान्यतः जनरली 30 से लेके 600 अक्षर लेटर प्रति सेकंड होती है। बहुत आज के ज़माने में बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन इसकी स्पीड जनरली 30 से लेके 630 से लेके 600 लेटर प्रति सेकंड होती है। तो आजकल डॉट मैट्रिक्स Printer का उपयोग बहुत ज़्यादा है नहीं, ठीक है, लेकिन चूंकि है तो इसके बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। तो ये है आपका डॉट मैट्रिक्स Printer, ठीक है, डॉट मैट्रिक्स Printer ये देखिए, ठीक है, चूंकि डॉट की मदद से होता है इसलिए डॉट मैट्रिक्स बोलते हैं। वैसे भी जो भी हम छपाई करते हैं वो डॉट की मैट्रिक्स होती है, इसीलिए इसका नाम होता है डॉट मैट्रिक्स Printer. नेक्स्ट देखते हैं डेजी व्हील Printer, ठीक है, ये भी पॉपुलर उतना नहीं है लेकिन यूज किया जाता है। तो डेजी व्हील Printer एक प्रकार का समघात इंपैक्ट Printer है। देखिए समघात इंपैक्ट मतलब जिसमें इंपैक्ट हो, ठीक है। तो डेजी व्हील धीमी गति का मुद्रण यंत्र Printer है, परंतु इसकी निर्गत आउटपुट की स्पष्टता क्लियरिटी उच्च होती है, यानी ये डॉट मैट्रिक्स Printer की अपेक्षा इसकी क्वालिटी अच्छी होती है। इसका अधिकतम उपयोग लेटर आदि छापने में किया जाता है, यानी ऑफिस में जनरली, अ, इंकजेट Printer जहां पर रखे जाते हैं वहां पे हम कह सकते हैं कि डेजी व्हील Printer का प्रयोग किया जाता है। तो डेजी व्हील Printer की क्वालिटी जो है थोड़ी उससे डॉट मैट्रिक्स से अच्छी होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ड्रम Printer। तो ड्रम Printer इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। ड्रम Printer, ठीक है, लाइन मुद्रण यंत्र या लाइन Printer होते हैं जो एक बार में पूरी लाइन की छपाई कर देते हैं एक बार में। इसमें तेज गति से घूमता रोटेट करने वाला एक ड्रम होता है, ये आप डायग्राम में देख रहे हैं, ठीक है। ड्रम होता है जिसकी सतह सरफेस पे अक्षर उभरे, ठीक है, पर अक्षर उभरे इमर्ज होते हैं। ड्रम यंत्र यानी ड्रम Printer एक घूर्णन रोटेशन में एक लाइन छापता है। ड्रम मुद्रण यंत्र समघात, ये भी इंपैक्ट Printer है, ठीक है, इंपैक्ट होते हैं क्योंकि यह कागज पर हैमर द्वारा स्याही वाले रिबन से अक्षर कैरेक्टर को उभारते हैं, यानी इसमें भी हैमिंग होती है, ठीक है।
आगे देखते हैं, नेक्स्ट आते हैं नॉन इंपैक्ट Printer, मतलब जिसमें इंपैक्ट नहीं होगा। तो ये Printer प्रिंटिंग करते समय आवाज नहीं करते। बाकी अभी जितने Printer थे वो प्रिंट करते समय आवाज करते हैं, क्योंकि भाई हैमिंग होगी तो हैमिंग होगी तो आवाज होगा, ठीक। तो इसमें छपाई के दौरान के छपाई हेड कागज को स्पर्श नहीं करते और वो कागज को भी स्पर्श नहीं करते। इनकी छपाई प्रिंटिंग गति एवं स्पष्टता समघात मुद्रण इंपैक्ट Printer से अधिक होता है। यानी अगर हम बात करें नॉन इंपैक्ट Printer तो ये इनकी क्वालिटी इंपैक्ट Printer से अच्छी होती है। और ये ठीक है, तो समघात यानी नॉन इंपैक्ट Printer की श्रेणियां दो प्रकार की हैं, एक आपका इंकजेट Printer और दूसरा आपका लेजर Printer. ये देखिए कॉमन, अगर हम घरों की बात करें तो घरों में लोग जनरली इंकजेट Printer यूज करते हैं क्योंकि ये सस्ता होता है। लेकिन और लेजर Printer की बात करें तो आजकल लोग इसका भी इस्तेमाल करने लगे हैं, लेकिन लेजर Printer ज़्यादातर लोग ऑफिसेस में इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इंकजेट Printer से इसकी, इसका जो पैसा रेट है, प्राइस है, वो ज़्यादा होता है। अब हम बात करते हैं इंकजेट Printer की। तो इंकजेट Printer की अगर हम लोग बात करें तो यह एक प्रकार का, जैसे हमने बताया कि ये असमघात, यानी असमघात मतलब non impact, non impact printer है। इस मुद्रण यंत्र में एक नोजल, क्या होता है, एक नोजल होता है, नोजल से ही ड्रॉप निकलते हैं। नोजल के माध्यम से कागज पर स्याही, ठीक है, स्याही यानी इंक की बूंदें की बौछार होती, स्प्रे करता है, ठीक है, स्प्रे करता है करके अक्षर व चित्र फिगर की छपाई की जाती है। इस मुद्रण यानी इस Printer के प्रिंट आउट अधिक स्पष्ट होते हैं। अगर बात करें क्लियरिटी की बात करें तो इनकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होती है। इसमें प्रत्येक अक्षर यानी कैरेक्टर कई डॉट से मिलके बने होते हैं, बिल्कुल सही बात है। और रंगीन बात करें, रंगीन inkjet printer, colour inkjet printer में स्याही के चार नोजल होते हैं। इनकी नोजल की संख्या कितनी होती है, चार होते हैं। क्योंकि कलर अलग-अलग होते हैं इसलिए नोजल की संख्या भी अलग-अलग होती है। तो देखिए नोजल कौन-कौन से हैं, एक नोजल है नीला यानी ब्लू, दूसरा है लाल यानी रेड, तीसरा है येलो यानी पीला, और चौथा है ब्लैक यानी काला, ठीक है। तो इनकी मदद से वो प्रिंट आउट करता है। ये चारों रंग मिलकर किसी भी रंग को उत्पन्न कर सकते हैं। ये मेन बेसिक कलर है, इन्हीं की मदद से हम और कलर जनरेट कर सकते हैं। इसलिए इसका उपयोग सभी प्रकार के रंगीन मुद्रण Printer में किया जाता है। ये देखिए, ये बड़ा कॉमन है, आपने ऑफिसेज में जनरली इंकजेट Printer ही होता है, आपने इसे जरूर देखा होगा।
नेक्स्ट देखते हैं लेजर Printer. लेजर Printer की क्वालिटी सबसे अच्छी होती है। अगर बात करें तो उच्च गुणवत्ता वाले टेक्स्ट और ग्राफिक्स प्रिंट किया जाता है, ठीक है। और अगर हम इसके बात करें, इसे वैद्युत यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रिंटिंग प्रक्रिया कहते हैं। यानी जो इसका प्रोसेस, जिस प्रोसेस से प्रिंट करते हैं उस प्रोसेस को बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक। ये ऑफिस में जनरली किसी भी ऑफिस में आप जाएंगे तो आप वहां लेजर Printer ही पाएंगे। कारण क्या है कि इससे क्वालिटी भी अच्छी है, आवाज भी नहीं करता, ठीक है। तो लेजर Printer का अगर हम बात करें किस सन में आ गया था, 1981 में आ गया था। और इसे किस कंपनी ने लाया था, जीरोक्स ने। जीरोक्स कंपनी ने, जिसका नाम था 8010 नाम दिया। इसमें टोनर इंक के माध्यम से, इसमें टोनर यानी इंक पाउडर के रूप में होता है, माध्यम के रूप में प्रयुक्त कागज पर आकृति बनाने हेतु लेजर किरण, यानी इसमें किसका यूज होता है, लेजर बीम का प्रयोग होता है। तो लेजर बीम का प्रयोग होता है, इसलिए क्वालिटी भी अच्छी होती है, स्पीड भी अच्छी होती है। प्रिंटिंग स्पीड और प्रिंटिंग क्वालिटी दोनों की दृष्टि से, अगर दोनों की पॉइंट से, पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो इसकी स्पीड भी ठीक अच्छी है और क्वालिटी भी अच्छा है। तो आजकल की अगर हम बात करें तो लेजर Printer बाजार में सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है, सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है क्योंकि इनकी छपाई, गति और गुणवत्ता अच्छी होती है। तो आपने देखा भी होगा, आप ऑफिस में कहीं जनरली जाएंगे तो आपको ये Printer मिल जाते हैं। डायग्राम देखिए, ये देखिए, ये आपका लेजर Printer है, आप देख रहे हैं। इसमें फोटो कॉपी की सुविधा भी होती है, कॉपियर भी होता है। तो अगर एक आपको फोटो कॉपी भी करना है तो उससे कॉपी भी हम फोटो कॉपी भी निकाल लेते हैं, प्रिंटिंग का काम भी हो जाता है। तो यानी ये मल्टीपल ऑप्शन के लिए आपका ये इस्तेमाल होता है, ठीक है। अब आते हैं प्लॉटर। प्लॉटर एक तरह से Printer का बड़ा स्वरूप है। प्लॉटर आउटपुट डिवाइस है जिसकी सहायता से कागज पर डिफरेंट टाइप के हाई ग्रेड के ग्राफिक्स जैसे चार्ट, बड़े बात करें चार्ट या graphics table, matrix, map, map तो बड़ा ही होगा, ठीक है, computer की सहायता से डिजाइन करके प्राप्त कर सकते हैं। इसका प्रयोग तभी किया जाता है जब Printer के द्वारा, ठीक है, Printer के द्वारा इस प्रकार के ग्राफिक्स प्राप्त करना मुश्किल हो। बड़े बड़े आपको पेपर साइज से प्रिंट आउट निकालना हो तो भाई Printer से नहीं निकल पाएगा, तो हम लोग प्लॉटर का इस्तेमाल करते हैं। कार्यप्रणाली और, और स्ट्रक्चर की दृष्टि से विजन से प्लॉटर मुद्रण प्लॉटर Printer से इस बात में भिन्न है। कुछ चीजें इसमें डिफरेंस है, किस क्या डिफरेंस है बता देते हैं, ठीक है। इसमें लाइन, लाइन खींचने अथवा ड्राइंग बनाने हेतु पेन्स का प्रयोग किया जाता है। इसमें लाइन खींचने के लिए पेन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। यह पेन इधर उधर गति से, मतलब लेफ्ट राइट गति से गति करती हुई प्लॉटर की बाजू आर्म से जुड़ी होती, यानी जो प्लॉटर अभी डायग्राम दिखाएंगे उसमें जुड़ी होती और वो उसी के से बनाता है। परिणाम स्वरूप प्लॉटर के द्वारा अवच्छिन्न रेखाकृत कंटिन्यूअस लाइंस खींची जा सकती है, जबकि मुद्रण यानी Printer के द्वारा इस प्रकार की रेखाकृत को डॉट्स के समूह से, मतलब हम लोग अभी तक Printer में डॉट्स बनाते थे, इसमें लाइंस बनाते हैं, प्लॉटर में लाइंस बनाते हैं, ठीक है। तो प्लॉटर के दो प्रकार होते हैं। अगर प्लॉटर की बात कहें तो ये दो प्रकार के होते हैं। एक है ड्रम पेन प्लॉटर, ठीक है, और दूसरा है फ्लैट बेड प्लॉटर। प्लॉटर कितने प्रकार के होते हैं? प्लॉटर दो प्रकार के होते हैं, एक है ड्रम पेन प्लॉटर और दूसरा फ्लैट बेड प्लॉटर। अब देखते हैं इनके बारे में। अगर हम ड्रम पेन प्लॉटर की बात करें तो इस प्रकार के प्लॉटर में आकृति बनाने के लिए पेन का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही। जैसे आपने देखा इसका नाम ही है ड्रम पेन प्लॉटर, तो पेन का इस्तेमाल करेंगे। पेन के द्वारा कागज पर जो हम फिगर का निर्माण करते हैं, ड्रम पेन प्लॉटर में जिस कागज पर या चित्र पर आकृति बनाना होता है उसे ड्रम के ऊपर रख दिया जाता है, मतलब जिस पे आपको ड्राइंग करना होता है उसे ड्रम के ऊपर रख देते हैं। अब ऊर्ध्वाधर गति, ऊर्ध्वाधर वर्टिकली ऊपर नीचे, ठीक है, ऊर्ध्वाधर गति से जनरेट करने के लिए ड्रम दक्षिणवर्त यानी क्लॉकवाइज, यानी क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। तो क्लॉकवाइज और दोनों प्रकार के रोटेट कर सकता है, यानी अगर क्लॉकवाइज भी करता है और एंटी क्लॉकवाइज भी करता है छपाई के लिए, ठीक है। तो इससे होता क्या है, इससे जैसे जो कागज होगा उस पर प्रिंटिंग होने लगेगी पेन की मदद से। तो ये देखिए है आपका ड्रम प्लॉटर। तो ड्रम प्लॉटर जिसे पेन की मदद से हम प्लॉटिंग करते हैं और बड़े-बड़े, जैसे आपने चुनाव में देखे होंगे पोस्टर्स बड़े-बड़े देखे होंगे, बड़े-बड़े फ्लैक्स देखे होंगे, तो ये उसी Printer की, प्लॉटर की मदद से इस्तेमाल किए जाते हैं। दूसरा हम आते हैं फ्लैट बेड, नाम ही है फ्लैट बेड, मतलब ये बेड की तरह, जैसे बेड पे कोई सुला दिया गया है। तो प्लॉटर में कागज को फिक्स स्टेज में, मतलब एकदम कागज स्थिर रहेगा, में ट्रे में रखा जाता है। ये ट्रे में आपका रख दिया गया और बाजुओं में लगे, जो उसके अगल बगल जो बाजू में लगे, बाजुओं में लगे पेन कंप्यूटर के माध्यम से नियंत्रित कंट्रोल होते हैं। और कागज पर एक्स एक्सिस, देखिए डायग्राम बनाने के लिए दो एक्सिस जरूरत होती है, एक आपका एक्स और दूसरा वाई, ठीक है। एक्स एवं वाई एक्सिस में घूमकर फिगर का निर्माण करता है। किसी पिक्चर को अगर हमें बनाना होगा तो दो एक्सिस होती है, एक्स एंड वाई। तो एक्स और वाई एक्सिस में घूमकर ये जो प्लॉटर है वो आपका डायग्राम का निर्माण करता है।
ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रोजेक्टर की। प्रोजेक्टर भी आपका आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, लेकिन अभी तक प्लॉटर से क्या जो हमें आउटपुट मिलता था वो हार्ड कॉपी मिलता था, लेकिन प्रोजेक्टर से जो हमें मिलेगा वो हार्ड कॉपी नहीं मिलेगा, बल्कि जैसे लैपटॉप में या डेस्कटॉप में कोई फिगर है और उसको हमें बड़ा करके देखना है तो इसका प्रोजेक्शन का काम है। तो प्रोजेक्टर एक प्रकार का आउटपुट डिवाइस है जिसका उपयोग कंप्यूटर की छवि, इमेज, वीडियो, टेक्स्ट को दीवार या समतल प्लेन पर, प्रोजेक्टर के लिए एक कोई दीवार पर भी हम प्रोजेक्शन कर सकते हैं और रिप्रेजेंट करता है। इस प्रकार के लिए लाइट को दीवार पर भेजा जाता है, लाइट फोकस किया जाता है और तथा इस युक्ति डिवाइस को प्रक्षेपक यानी प्रोजेक्टर कहते हैं। प्रोजेक्टर का जो प्रोजेक्टर होता है ये आउटपुट वास्तविक आकार से बड़ा, यानी जो भी आपके लैपटॉप में पिक्चर होगी उसको उससे बड़ा दिखाता है, बड़ा, ठीक है, समतल और अधिक रंगीन होता है। प्रोजेक्टर की बात करें तो इसका अधिकतम उपयोग शिक्षण कक्ष यानी टीचिंग रूम में, जैसे जब बच्चों को टीचर को पढ़ाना होता है तो उन्होंने कोई पीपीटी बनाया, अब पीपीटी तो छोटी सी है लेकिन ज़्यादा बच्चों को दिखाना है तो पीपीटी दिखाने देंगे या कोई वीडियो दिखाना है तो सार्वजनिक कार्यक्रम पब्लिक शो में या व्यावसायिक या बिजनेस मीटिंग में या सिनेमा घर मूवी, मूवी थिएटर में किया जाता है। ठीक है, मूवी देखने के लिए भी प्रोजेक्टर का इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, ये ऑर्डिनरी प्रोजेक्टर है, जनरली आप लोगों ने देखा होगा स्कूल कॉलेजेस में हम लोग प्रोजेक्टर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब आते हैं स्पीकर की बात करते हैं। तो स्पीकर क्या है? ये आवाज, जैसे कि अभी ये हम आउटपुट डिवाइस की बात कर रहे थे तो आउटपुट बताया था कि एक हो गया सॉफ्ट कॉपी के आउटपुट जैसे मॉनिटर से हो गया, एक हार्ड कॉपी हो गया, और एक साउंड की बात करें तो स्पीकर भी आपका जो है एक आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, इससे कंप्यूटर से जुड़ा होता है और हमें साउंड, आपके कंप्यूटर में साउंड कार्ड लगा होता है, उससे हमें साउंड मिलता है। ये आपका है स्पीकर। तो स्पीकर भी आपने देखा ही है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं हेडफोन। ये भी आपका आउटपुट डिवाइस है। हेडफोन की मदद से भी हम लोग गाना सुन सकते हैं, ठीक है, चीज़ें सुन सकते हैं। तो हेडफोन भी आपका आउटपुट डिवाइस है, इससे हमें ध्वनि प्राप्त होती है। इसे ईयरफोन या ईयर स्पीकर भी कहते हैं। हेडफोन को केवल एक सिग्नल जैसे ऑडियो एम्पलीफायर, ठीक है, अगर हेड हेडफोन की बात करें तो रेडियो, सीडी प्लेयर, मोबाइल आदि को जोड़ा सकता है। मतलब जैसे आपको गाना सुनना है तो आपने लैपटॉप में लगा दिया, मोबाइल में लगा दिया, सीडी प्लेयर में लगा दिया, लगा के आप इससे सॉन्ग सुन। हमने चैप्टर थ्री में दो टॉपिक कवर किया, एक किया इनपुट डिवाइस और दूसरा किया आउटपुट डिवाइस। इनपुट डिवाइस में हमने डिटेल में कीबोर्ड के बारे में पढ़ा, कीबोर्ड के फंक्शंस के बारे में पढ़ा, ठीक है। साथ ही इनपुट में हमने माउस के बारे में पढ़ा। हम सभी लोग जानते हैं कि माउस एक इनपुट डिवाइस भी है और पॉइंटिंग डिवाइस भी है। हमने माउस के सारे टाइप भी देखे। उसके बाद हमने आउटपुट डिवाइस में Printer के बारे में पढ़ा, आउटपुट डिवाइस में हमने प्लॉटर के बारे में पढ़ा, आउटपुट डिवाइस में हमने स्पीकर के बारे में पढ़ा। तो इस तरह से हमारा चैप्टर थ्री कंप्लीट होता है। अब हम नेक्स्ट चैप्टर फोर पढ़ेंगे।